नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel ank classes में। दोस्तों आज इस वीडियो में परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। जी हाँ दोस्तों, प्रश्न है jivo Mein Janan क्यों आवश्यक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में कई बार आ चुका है। तो दोस्तों इसका उत्तर मैं आपको सरल एवं सटीक शब्दों में बताऊंगा ताकि उत्तर पुस्तिका पर लिखने से आपको पूरा का पूरा नंबर मिल सके। दोस्तों जिस तरह मैं आपको बताऊंगा उसी तरह उत्तर पुस्तिका पर लिखना, एक भी नंबर आपका नहीं कटेगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने के पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को दिल से सब्सक्राइब कर एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे ank classes में जो आपको जिस चैनल पे आप अध्ययन कर रहे हैं, इस चैनल पे नौवीं से लेकर बारहवीं तक के सभी विषयों का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, परीक्षा संबंधित जानकारी समय समय पर प्रोवाइड कराई जाती है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो बड़ा हो रहा है, वीडियो स्टार्ट करते हैं, इसका उत्तर देख लीजिए। वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों यहाँ से देख लीजिएगा इसका आंसर स्टार्ट होता है। तो इसके उत्तर में लिखेंगे क्वेश्चन देख लीजिए, jivo Mein Janan क्यों आवश्यक है। जी हाँ दोस्तों, जीवों बस में नहीं, सभी, अ, सभी jivo Mein Janan आवश्यक है, क्यों आवश्यक है, ये क्वेश्चन आपका है और इसका उत्तर यहाँ पे समझेंगे। तो उत्तर में लिखेंगे दोस्तों, जनन के द्वारा ही जीवों की निरंतरता बनी रहती है। जी हाँ दोस्तों, जनन के द्वारा ही निरंतरता का मतलब होता है दोस्तों पीढ़ी दर पीढ़ी, यानी कि एक पीढ़ी समाप्त होने के बाद दूसरी पीढ़ी तैयार हो जाती है। प्रत्येक जीव निश्चित अवधि के पश्चात मृत हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, सभी जीवों का मृत्यु काल यानी कि मृत्यु अवधि निश्चित होती है। सभी जीवों का अलग अलग होता है, किसी का दस से बीस, बीस से तीस, पचास से साठ, सत्तर, सभी का अलग अलग होता है। तो दोस्तों जन्म लेने के बाद जितने भी जीव जंतु जन्म लेते हैं एक निश्चित अवधि होती है और उनकी मृत्यु हो जाएगी। तो दोस्तों जब मृत्यु हो जाएगी तो मृत्यु होने के बाद उनकी पीढ़ी किससे बढ़ेगी, तो उसमें इम्पोर्टेंट है दोस्तों जनन। जनन से ही सभी जी-, जीव जंतु अपने संतान को जन्म देते हैं और उनका पीढ़ी दर पीढ़ी क्रम से बढ़ता रहता है। तो यहाँ पे देख लीजिएगा, प्रत्येक जीव निश्चित अवधि के पश्चात मृत हो जाता है, किंतु इसके पूर्व जनन क्रिया द्वारा नई संतति, संतति का मतलब दोस्तों आपको बता ही दिया हूँ कि नई पीढ़ी का, यानी कि नए बच्चे को जन्म देना, फिर वो आगे पीढ़ी बनाएंगे, फिर अपने बच्चे को जन्म देंगे, इस तरह क्रम से चलता रहता है। संतति का निर्माण देता है। यही कारण है कि हजारों वर्षों से पृथ्वी पर पादपों एवं पशु पक्षियों की विभिन्न जातियों की विशाल संख्या बनी हुई है। तो इस तरह से आपको लिखना था। क्वेश्चन आपके सामने है, jivo Mein Janan क्यों आवश्यक है, तो इसका उत्तर बहुत ही सरल है दोस्तों, सरल एवं सटीक शब्दों में है। दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। और दोस्तों कोई भी वीडियो आप देख रहे हैं तो मन से देखा करिए और बिना स्किप किए देखा करिए, ताकि आपको पूरा का पूरा जानकारी एक ही वीडियो में मिल सके। मन से पढ़ा करिए ताकि रटने की ज़रूरत ना पड़े, दो बार रिपीट कीजिए, याद हो जाएगा। तो आप जिस भी टॉपिक पे वीडियो लेना चाहते हैं, जो टॉपिक आपसे नहीं बनता, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें तो उस टॉपिक पर वीडियो जल्द ही आप तक प्रोवाइड कराई जाएगी। दोस्तों कक्षा नौवीं से लेकर बारहवीं तक, जी हाँ दोस्तों कक्षा नौ से बारहवीं तक सभी विषयों का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चैनल पर अपलोड किए जा रहे हैं। और जिस टॉपिक पर आप क्वेश्चन चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, आप तक प्रोवाइड कराया जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। नेक्स्ट वीडियो के साथ जल्दी मिलेंगे दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।